हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे Leptocorisa Varicornis के लाइफ साइकिल के बारे में। इसे हम राइस बग के नाम से भी जानते हैं, इसे हम Gundhi Bug के नाम से भी जानते हैं। ये आपके B.Sc 3rd year zoology का first semester applied and economic zoology के अंदर यूनिट सेकंड के अंदर आप इसको स्टडी करते हैं vector and paste के अंदर। तो आज हम इसकी लाइफ साइकिल को डिटेल में स्टडी करेंगे। ये इसकी लाइफ साइकिल का डायग्राम है। दोस्तों, यदि आप बीएससी के कॉन्सेप्ट को हिंदी में समझना चाहते हैं तो आप इस चैनल से जुड़ सकते हैं। दोस्तों, Leptocorisa Varicornis जो होता है ये हमारी धान की फसल जो पैडी क्रॉप्स है उसको बहुत ज़्यादा डैमेज करने वाला एक पीड़क होता है, बहुत ज़्यादा हानि पहुंचाता है। और इसका नाम गुंधी नाम जो होता है वो हिंदी भाषा के गुंध शब्द से डेरिवेटिव हुआ है, व्युत्पन्न हुआ है, जिसका अर्थ होता है अप्रिय गंध, अनप्लेजेंट स्मेल। ये शाम के समय जब एक्टिव होते हैं तो बहुत ज़्यादा अनप्लेजेंट स्मेल निकालते हैं, जिसकी वजह से इसे हम Gundhi Bug के नाम से जानते हैं। अगर हम बात करें इसके डिस्ट्रीब्यूशन की, तो यानी ये भारत में कहाँ कहाँ पर पाया जाता है, तो यह पीड़क भारत के अनेक प्रांतों में पाया जाता है। उत्तर प्रदेश में Gundhi Bug से धान की फसल यानी हमारी जो पैडी क्रॉप्स होती है बहुत ज़्यादा ये डैमेज करता है। अगर ये अपनी पूरी एफिशिएंसी के साथ अपना काम करे तो लगभग 60% धान की फसल को ये डैमेज कर सकता है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कितना ज़्यादा हमारे लिए हानिकारक है, इसकी वजह से हमें कितना लॉस होता है। तो इसलिए ज़रूरी है कि इसके बारे में अच्छे से स्टडी किए करें ताकि इसको हम अच्छे से कंट्रोल कर सकें। ये इसकी लाइफ साइकिल का डायग्राम है और अगर एग्ज़ाम पेपर में लॉन्ग क्वेश्चन में आपसे पूछा जाए तो ये डायग्राम आप एग्ज़ाम पेपर में ज़रूर रिप्रेजेंट करें। ये इसके निम्फ का डायग्राम है। निम्फ क्या होता है? निम्फ इसकी लार्वल फॉर्म है और ये इसकी एडल्ट फॉर्म है। ठीक है, ये इसका एडल्ट फॉर्म का डायग्राम है। इसकी बॉडी, एडल्ट बॉडी तीन भागों में डिवाइड होती है, हेड, थोरेक्स एंड एब्डोमिनल। ये जो आप देख रहे हैं ये इसके लीफ के ऊपर इसके एग्स दिखाई पड़ रहे हैं। फीमेल जो होती है वो एग्स देती है, एकदम रो में देती है। रो यानी बिल्कुल एक लाइन में दिखाई देंगी, जैसे आप देख रहे हैं बिल्कुल लाइन में अंडे दिए हुए हैं और एक लाइन के अंदर लगभग छः से सात अंडे या दस से बीस अंडे देती है। अब ये जो अंडे होते हैं ये धीरे-धीरे आगे चलकर जब इसमें हैचिंग होती है तब इससे निम्फ बनता है। निम्फ जो होता है इसकी लार्वल फॉर्म होती है। अब ये जो निम्फ है ये आगे चलकर कन्वर्ट हो जाता है एडल्ट बॉडी में। तो ये सब हम इसकी लाइफ साइकिल के अंदर डिस्कस करेंगे, राइट। ये डायग्राम आप ध्यान रखेंगे, डायग्राम का आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या एग्जाम पेपर में बनाने के लिए इसको प्रैक्टिस अच्छे से कर लीजिए। अब हम देखते हैं इसकी मॉर्फोलॉजी। दोस्तों, यदि हम इसकी मॉर्फोलॉजी की बात करें तो यह लगभग 20 मिलीमीटर लंबा होता है, हल्के ब्राउन कलर का ग्रीनिश होता है, उसके पैर जो होते हैं वो लंबे होते हैं। एंटीनी इसमें 4 जॉइंटेड वाला होता है और टर्सी इसमें 3 जॉइंटेड वाला होता है। और ये जनरली शाम के समय पर एक्टिव होते हैं और एक अनप्लेजेंट स्मेल निकालते हैं, जिसकी वजह से इसे Gundhi Bug के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, निम्फ और एडल्ट दोनों ही धान की फसल पर झुंड के रूप में क्लस्टर के फॉर्म में मिलते हैं। जुलाई से नवंबर के बीच इनकी संख्या बहुत तेज़ी से वृद्धि होती है। इसका कारण है जब जुलाई से लेकर नवंबर के बीच धान जो होता है वो पकता है, धीरे-धीरे पकता है।
तो ये उसकी मिल्की स्टेज को सक करते हैं, अपने जो सकिंग माउथ है उससे इसमें होल बना करके उस मिल्की लिक्विड को सक करते हैं और इसके बाद ये जो है हाइबरनेट्स में चले जाते हैं, यानी शीत निष्क्रियता में, क्योंकि इसके बाद कड़ाके की ठंड पड़ती है तो ये जो है शीत निष्क्रिया हाइबरनेशन की तरफ चले जाते हैं तथा मार्च से जून में फिर दोबारा से ये एक्टिव होकर के घास आदि को खाता है। यानी कि दोस्तों ये सर्वाइव करने के लिए अदर जो घास होते हैं, वाइल्ड ग्रासेस होती हैं, उनका यूज़ करता है। लाइफ हिस्ट्री की बात करें तो Leptocorisa Varicornis जो होता है वो पूरे वर्ष पूरे साल जनन करता है और एडल्ट फीमेल एक बार में धान की पत्तियों पर एक पंक्ति में 20 से 30 अंडे देती है। अंडे थोड़े काले होते हैं एंड अंडाब एवं चपटे होते हैं, ओवल होते हैं, चपटे होते हैं और पत्तियों से चिपके रहते हैं। लीफ के साथ ये एक चिपके रहते हैं और ये किसकी मदद से चिपते हैं, इन्हीं के द्वारा सिक्रेट किया गया एक म्यूसिलेजिनस एक लिक्विड होता है जिसकी वजह से आसानी से उसको चिपक लेते हैं और इसके अंडे जो है वो उसी पत्तियों पर फिक्स हो जाते हैं ताकि नीचे ना गिर सकें। छः से सात दिनों में अंडे जो होते हैं वो पीले हरे रंग के इसमें से निम्फ निकलते हैं और वयस्क बनने में लगभग छः बार इसमें मोल्टिंग होता है, जिसकी वजह से ये एडल्ट में कन्वर्ट हो जाते हैं। फाइनली अगर हम बात करें इनके डैमेज और प्रिवेंशन एंड कंट्रोल के बारे में, तो डैमेज की बात करें तो एडल्ट और निम्फ दोनों ही कोमल दानों बालियों को चूसते हैं, उनका जो रस होता है मिल्की स्टेज उसी को चूसते हैं और सामान्य दिखाई देने वाले बालियों में भी दाने नहीं बनते। प्रभावित दोनों ही कवक के काले धब्बे पड़ जाते हैं और जो छिद्रों के चारों ओर दिखाई पड़ते हैं। यानी दोस्तों सिंपली करते क्या है, ये जो दाने हैं उनके अंदर जो मिल्की रस को चूसने के लिए उसमें होल बना देते हैं और ये होल बनाकर उसको सक कर लेते हैं। बाद में क्या होता है, जो फंजाई है उसको अटैक कर देता है और चारों तरफ उसी होल के ब्लैक ब्लैक कलर का निशान दिखाई पड़ता है। अंडों से निकलने पर निम्फ जो होता है वो कोमल पत्तियों एवं शाखाओं का रस चूसते हैं। तो ये है डैमेज के बारे में। अब प्रिवेंशन एंड कंट्रोल की बात करें तो धान की खेतों के आसपास उगने वाली जो घासें होती है उन खरपतवार को, वीड्स को हमें नष्ट नष्ट कर देना चाहिए, डैमेज कर देना चाहिए ताकि ये सर्वाइव ना कर पाएँ। धान के खेतों में लगभग दो पॉइंट फाइव परसेंट एल्ड्रीन, फाइव परसेंट क्लोरी क्लोरिडेन डालना चाहिए और पाँच से दस परसेंट बेंजीन हेक्साक्लोराइड का छिड़काव करना चाहिए, स्प्रे करना चाहिए। पौधों को समय पर ही लगाना चाहिए तथा खेतों को साफ रखना चाहिए। धान उन्हीं किस्मों की खेती करनी चाहिए जिसमें जो दाने हैं वो पर्ण आच्छद से बाहर विलंब करें, मतलब बहुत ही लेट निकले, और पीड़क कीटों को लाइट ट्रैप द्वारा आकर्षित करके नष्ट कर देना चाहिए। और सिंचाई वाले खेतों में खनिज तेल का छिड़काव करना चाहिए ताकि ये मर जाएं। तो इस प्रकार से दोस्तों हमने प्रिवेंशन एंड कंट्रोल देखा। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे लीफ होबर ऑफ सुगरकेन।